हेलो दोस्तो शेर मार्केट में बहुत बड़ी गिरावाट आ चुकी है दोस्तो यह बहुत बड़ी मतलब कि यह एक रिकॉर्ड हम बोल सकते हैं कि दोस्तो यहाँ पर देख लो और कुछ तो ऐसे stock है जो आपको more than 50% discount पे मिल रहे हैं दोस्तो मतलब कि अगर किसी stock का price था मालीज यह 100 रुपीज दोस्तो वो stock आज के date में आपको मून मिल रहा है 40 रुपीज या 35 रुपीज के आसबास मिल रहा है तो यह 100 रुपीज का stock आपको बहुत सस्ता मिल रहा है तो ऐसे ही आज कुछ stock बताएंगे जो नए लोग है या पुराने लोग है उनको ऐसे stock पे focus करना चाहिए जो आने वाली दुनों में उनको बहुत अच्छा से अच्छा return दे सकता है तो सबसे पहला stock हम start करेंगे दोस्तों ICIC bank के साथ ठीक है देख सकते हैं दोस्तों ICIC bank एक इतना अच्छा bank है दोस्तों जो मतलब बहुत ज़्यादा growth कर रहा था बहुत ज़्यादा growth कर रहा था दोस्तों यह continue increase होते जा रहा था केवल 284 रुपीज के भाव में मिल रहा है केवल 284 रुपीज के भाव में मिल रहा है और मैं यह नहीं बोल रहा हूँ कि आपको इस भाव में खरीदा है नहीं अभी दोस्तों market और गिरेगा और ऐसे stock और भी गिरेंगे तो आपको और भी अच्छे सस्ते से सस्ते valuation पर मिलेंगे तो यह वीडियो का focus क्या है कौन से stock पर हमें focus करना चाहिए जो हमें अच्छे से return दे सकता है आने ओले दिनों में ठीक है तो ICIC bank हमने देख लिए दोस्तों दूसरा है HDFC bank आप तो HDFC bank के बारे में जानते हैं दोस्तों यह दिगज बैंकों में से एक है जो बहुत बड़े बड़े blue chip company हो में आती है मतलब की यह top company मान लेते हैं दोस्तों यह top company है ठीक है top में से आते हैं ठीक है अब देखिए HDFC bank भी आपको below 1000 रुपीज मिल रहा below 1000 रुपीज के बाद तो छोड़िए यह 700 के आसपास में मिल रहा भी 771 है अगर market गिरेगा तो यह 700 के आसपास आ जाएगा तो यह सोचिए इतने बड़े और इतने अच्छे bank जो आपको इतने सस्ते valuation पे मिल रहे हैं तो मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तो HDFC वो bank है जो dividend देता है dividend के साथ साथ दोस्तो इसने bonus bonus के साथ सा stock को split भी किया था split भी किया था तो इस stock में बहुत ज़्यादा जो potential है और इसका जो highest था दोस्तो अभी अभी का जो highest यहाँ पर देख सकते दोस्तो 800 800 के आसपास से गया था लेकिन अगर मैं इसका lifetime का high दिखाता हूं यहाँ पर तो यह देख लीजे दोस्तो इसका जो highest है 1300 के आसपास आप देख लो इसमें growth ग्रोथ देख लो दोस्तो यह bank नहीं खा जाना है खा जाना जितना ज्यादा deep जाओगे जितना गहराई में जाओगे उतना आपको मतलब की पैसे double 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 होते जाएंगे इतना double हो जाएंगे कि आ यहां पर देख सकते हैं केवल 27 रुपीज था केवल 27 अगर इसे नीचे जाएंगे तो यह स्टॉक आपको 10-15 रुपिय में भी मिल जागा ठीक है तो यहां पर देख लिए दोस्तो 27 रुपीज का स्टॉक आज आपको कितने में मिल रहा है दोस्तो सॉरी मतलब यह कहां तक चला गया था वह मैं आपको बताना चाहता हूं 1,300 रुपीज तक चला गया था और आज के डेट में यह स्टॉक में पहली बार गिरावट आई है पहली बार का मतलब होता है दोस्तों फॉर्स टाइम यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं यह स्टॉक देख लिए चान्ट तो यह हमने दूसरा स्टॉक देख लिया भाई अब हम तीसरा देखेंगे ठीक है यह है दोस्तों तीसरा क्विस कॉर्परेशन ठीक है दोस्तों क्विस कॉर्परेशन भी एक बहुत अच्छा और दोस्तों मतलब की प्रॉफिटेबल स्टॉक है प्रॉफिटेबल का मतलब ह स्टॉक अभी कितने प्राइज में मिल रहा है केवल 200 रुपीज में अब बताइए 1200 का प्रोड़क्ट अगर आपको 200 केवल मतलब कि दोस्तों अगर आपको डिसकाउंट दिया जाया तो यह बहुत बड़ा अमाउंट होता है इतना तो लोग कुछ ऐसे वैसे भी खर्च कर देते हैं ठीक है तो ऐसे स्टॉक मतलब कि दोस्तों गिरते हुए मार्केट में ऐसे स्टॉक पर आपको ध्यान रखना है जहां आपको प्रॉफि कमाल कर देगा ठीक है मैं आपको सबसे पहले बता देना चाहता हूं यह स्टॉक के बारे में रेल विकाउस निगम लिम्टेड इसका फूल फॉर्म है और इसका प्राइस क्यों गिर रहा है वो भी मैं आपको पता देना चाहता हूं भाई इसका प्राइस इसलिए गिर रहा था 29 रुपीज तक बस थोड़ा सा वेट कर लिजिए और ये न्यूज जब आपके पास आ गया जो मैं भी आपको बताने वाला हूं तो सोच लिजिए कि आपको अच्छा से अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है मार्केट में ठीक है क्या दोस्तों जिस दिन रेल्वे स्टार्ट हो जागा ठीक है जितना भी अब दख सकते हो पैसेंजर ट्रेन हैं उनको बंद कर दिया गया है पूरा और बहुत सारे एसे भी स्टेट है जिनको लॉकडाउन कर दिया गया ठीक है तो जिस दिन को डर हट जाएगा क्रोना खत्म होझा दोस्तों उसके बाद मैं बोल रहा का आपको जो है अपर सर्कीट देखा जागा बस थोड़ा सा वेट किजिए और पीशिंस रखना ठीक है और यह जो है दोस्तों यह कौन सा स्टॉकर इसके अगला वाला है SBI Card के लिए बहुत लोगों ने अपलाय किया था गिरते हुए मार्केट में और यह सोचा था कि आपको अचा से अचा रिटन दे सकता है लेकिन नहीं लोगों को बहुत ज़्यादा नुकसान दिया है लेकिन ऐसा बात नहीं है कि SBI Card नहीं चलेगा आपको यह जरूर आपको अ दो मैं बताने जा रहा हूँ बहुत दिगज मतलब कि बड़ी बड़ी स्टॉक है एक है बाटा इंडिया एक है दोस्तों डीमाट और बाटा इंडिया के बारे में क्या बताना डीमाट तो आपको पता है यह बहुत बड़ी मतलब कि इसने भी बहुत अच्छा रिटन दिया दोस्तों बहुत अच्छा रिटन दिया लेकिन आप आज के डिट में देख लो दोस्तों यह बहुत ज्यादा नुकसान दे रहा है लोगों को देख लो यह ज्याद्या मतलब नई कंपनी है इसे हम बोल सकते हैं ठीक है दोस्तों यहां था जब यह कंपनी आया था अराउंड 600 आज परस में और उसके बास यह कंपनी में जो मतलब की हाई實 मारा तोच तक चला गया तो पैसा बहूत मतलब mais करते चला गया उसके बाद से तो क्या च् going to start a क्या क्वा wz चोड़ना चाहिए कि जो इस प्राइश पर शोड़ना हो मिल रहा हो और वह आपको गिरावाट में जा रहा तो क्या आपको छोड़ना है जिए प्लकुल नहीं चोड़ना चीए डीम 대해 हो गया और उसके बाद दोस्तों एक बाटां इंडिया हो गया तो ऐसे स्टॉक नहीं छोड़ना चाहिए ठीक है तो यह था स्टॉक, जिस में आपको फोकस करना चाहिए गिरते हुए मार्केट में दोस्तों जितने भी सेल कर रहे हैं लोगा यहां पर आपको फोकस करना चाहिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके जरूर इंक्रेस किजेगा क्योंकि दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम ये भी बताने वाला है कि कौन से कौसे ऐसे स्टॉक है जो आपको पैसा डबल कर सकते हैं ये गिरते हुए में ऐसे स्टॉक है बहुत सारे जो आपको सस्ते से सस्ते वेलियोशन पर मिल रहे हैं तो मैं चाहूंगा ऐसे वीडियो भी आपके सामने लाओं जो आप लॉंग टम में अच्छा से अच्छा पैसा कमा सकते हैं